आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, x के सापेक्ष समाकलन ज्ञात कीजिए। दिया गया प्रश्न है, e की घात तीन एक्स साइन चार एक्स का हमें समाकलन करना है। तो यहाँ से हल हो जाएगा i बराबर e की घात तीन एक्स गुणा साइन चार एक्स डी एक्स। तो, तो यहाँ से ये हो जाएगा u गुणा समाकलन v dx ऋण u का अवकलन x के सापेक्ष गुणा v का समाकलन x के सापेक्ष, पूरे का समाकलन dx। हल, अब इसे हल करते हैं तो ये हो जाएगा दोस्तों, इसे e की घात तीन एक्स को मानते हैं u और साइन चार एक्स को मानते हैं v। तो यहाँ से देखिए, अब इसे हम हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, e की घात तीन एक्स समाकलन साइन चार एक्स ऋण अवकलन e की घात तीन एक्स एक्स के सापेक्ष गुणा e की घात साइन के साइन चार एक्स डी एक्स, पूरे का गुणनफल का पुनः समाकलन x के सापेक्ष। हल करेंगे तो e की घात तीन एक्स साइन चार एक्स का अवकलन क्या होता है, कॉस ऋण कॉस चार एक्स बटा चार ऋण, ये हो जाएगा तीन e की घात तीन एक्स गुणा ऋण कॉस चार एक्स बटा चार डी एक्स। हल करने पे e की घात तीन एक्स गुणा कॉस चार एक्स ऋण बाहर आएगा चिन्ह बटा चार ऋण ऋण का धन तीन बटा चार ई की घात तीन एक्स गुणा कॉस चार एक्स डी एक्स। इसे पुनः हम गुणा से हल करेंगे तो समाकलन का गुणन नियम खंडशः समाकलन e की घात ऋण e की घात तीन एक्स कॉस चार एक्स बटा चार धन तीन बटा चार कोष्टक के अंदर e की घात तीन एक्स समाकलन कॉस चार एक्स ऋण e की घात तीन एक्स का अवकलन x के सापेक्ष अवकलन x के सापेक्ष गुणा समाकलन कॉस चार एक्स कॉस चार एक्स एक्स के सापेक्ष। हल करते हैं तो यहाँ से क्या प्राप्त होगा, ऋण e की घात तीन एक्स कॉस चार एक्स बटा चार धन तीन बटा चार गुणा कर देंगे e की घात तीन एक्स कॉस एक्स का समाकलन क्या होता है, ये हो जाएगा साइन चार एक्स बटा चार ऋण यहाँ भी तीन बटा चार ऋण तीन बटा चार समाकलन e की घात तीन एक्स कॉस का समाकलन क्या होता है, कॉस का साइन चार एक्स बटा चार।
हल करेंगे तो ये हो जाएगा ऋण ई की घात तीन एक्स कॉस चार एक्स बटा चार धन तीन बटा सोलह ई की घात तीन एक्स साइन चार एक्स ऋण तीन बटा सोलह, ये हो जाएगा ई की घात तीन एक्स साइन चार एक्स। दोस्तों यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ अवकलन हुआ था तो तीन ई की घात तीन एक्स के साथ तीन का गुणा भी हुआ था, तो ये हो जाएगा तीन तिया नौ हो जाएगा यहाँ इस तरह से। अब इसे हम पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा आई धन, यहाँ देखिए दोस्तों ई की घात तीन एक्स साइन चार एक्स ये आई हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा नौ बटा सोलह आई। पक्षांतर करेंगे तो नौ बटा सोलह आई बराबर ऋण ई की घात तीन एक्स कॉस चार एक्स बटा चार धन तीन बटा सोलह ई की घात तीन एक्स साइन चार एक्स। हल करने पे ये हो जाएगा सोलह और नौ पच्चीस, तो पच्चीस बटा सोलह आई बराबर ऋण ई की घात तीन एक्स कॉस चार एक्स बटा चार धन तीन बटा सोलह ई की घात तीन एक्स साइन चार एक्स धन सी, जहाँ सी क्या है दोस्तों समाकलन अचर। अब हल करते हैं तो आई बराबर हो जाएगा सोलह बटा पच्चीस गुणा ऋण ई की घात तीन एक्स कॉस चार एक्स बटा चार धन, यहाँ भी ई की घात तीन एक्स तीन बटा सोलह ई की घात तीन एक्स साइन चार एक्स धन सी। सी क्या है समाकलन अचर इसमें किसी भी चीज। तो यहाँ से देखिए दोस्तों ई की घात तीन एक्स को हम उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं और अंदर गुणा कर देते हैं सोलह का, तो ये हो जाएगा ई की घात तीन एक्स बटा पच्चीस और सोलह का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा ऋण, क्योंकि यहाँ ऋण पहले से है, ऋण सोलह गुणा कॉस चार एक्स बटा चार धन, यहाँ क्या हो जाएगा सोलह गुणा तीन बटा सोलह साइन चार एक्स धन सी। इसे हल करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ से चार एकम चार, चार चौक सोलह और ये सोलह से सोलह कट गया, तो ये हो गया ई की घात तीन एक्स बटा पच्चीस ऋण चार कॉस चार एक्स धन तीन साइन चार एक्स धन सी। तो हम इसे हल करके और आगे लिख देंगे तो ये हो गया ई की घात तीन एक्स बटा पच्चीस गुणा से क्या हो जाएगा तीन साइन तीन साइन चार एक्स ऋण चार कॉस चार एक्स धन सी आई के बराबर। यही हमारा अभिष्ट हल होगा। धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो एवं आपकी सारी समस्याएं दूर हो गई हों।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।